जेल में बंद बिमार लालू की बेल का विरोथ करने वाली बीजेपी बलातकारी राम रहीम के पैरोल का समर्थन कर रही है चारा घुटाली में दोशी पाए गए लालू को खतरनाग बताने वाली बीजेपी बलातकारी और हत्यारे राम रहीम से हमदर्दी दिखा रही है न्याय पालिका में विश्वास दिखाने वाले नेता लालू के आचरण पर संदेज उताने वाली बीजेपी एक बलात कारी के आचरण को साफ सुत्रा बता रही है बिहार में चरवाहों, गरीबों और किसानों के सबसे बड़े नेता की बेल को गैर जरूरी बताने वाली बीजेपी, हिंसक एवं दंगाई रामरहीम को खेती करवाने के लिए छुड़ा रही है क्या आम जनता को ये समझ नहीं आ रहा कि बीजेपी रामरहीम के जरिये वोटों की फसल उगा रही है बलातकारियों और अपराधियों के साथ खड़ी होकर भाजबा अपना राजनैतिक धर्म निभा रही है समर्थकों को संत और विरोधियों को अपराधी बताकर बीजेपी खतरनाक न्यू इंडिया बना रही है नमस्कार मैं तान्या यादव बोलता हिंदुस्तान में आपका स्वागत है बलादकार और हत्या के मामले में दोशी पाए गए राम रहीम को न्याइपालिका में भरोसा नहीं है उनके समर्थक सड़कों पर आकर हिंसा करते हैं पीडितों वकीलों और जच तक को मारने की धमकी देते हैं ऐसे मोहल में दिल्ली हरियाना और यूपी में धारा 144 लग जाती है दहशतगर्दी के इस मोहल में 30 से ज्यादा जाने चली जाती है मतलब राम रहीम का रिकॉड ये कहता है कि उनकी रिहाई बेहत खतरनाक है उनके समर्थकों का उग्रवादी रिकॉड ये कहता है कि इस बाबा के इशारे पर बड़ी हिंसा हो सकती है फिर भी भाजवा सरकार को राम रहीम में संत नजर आता है CM खटर को तो राम रहीम में एक महनत कश किसान नजर आता है इसलिए खेती किसानी के लिए राम रहीम के पैरोल का समर्थन कर रही है मंद्री से लेकर मुखे मंद्री तक सभी समर्थन में बयान दे रही है दूसरी तरफ 71 साल का एक बुज़र्ग नेता है जो नियाए पालिका में पूरा विश्वास रखता है तमाम रिपोर्ट्स खुलासा करती रही है कि लालू यादव को चारा घोटाले में जबरदस्ती फसाया गया है दलितों, पिछडों और अल्प संक्रकों की आवाज उठाने के बदले में सबख सिखाया गया है फिर भी लालू ने कभी नियाएपालिका का अपमान नहीं किया जब जो फैसला आया पूरा सम्मान किया और पिछले ढ़ाई दशकों में कई बार वो जेल भी गए इस समय भी वो राची के जेल में है गंभीर बिमारियों से उनकी जीवन पर खत्रे के मद्दे नजर परिवार बार बाल बेल की डिमांड कर रहा है लेकिन बीजेपी और नितीश की सरकार इसका विरोध कर रही है नियाएपालिका को चुनौती देने वाले राम रहीम के पैरोल का समर्थन और नियाएपालिका में आस्ता रखने वाले लालू के बेल का विरोध करने वाली भाजपा कि इसी दोगली नीतियों का सोशल मीडिया पर जम कर विरोध हो रहा है आशीश यादव लिखते हैं राम रहीम को पैरोल लालू यादव को क्यों नहीं जबकि वो बिमार हैं ये दोगली बातें क्यों मिरिणाय कुमार लिखते हैं लालू यादव भी सोच रहे होंगे कि रत्यात्रा के दोरान अडवानी और अटल बिहारी वाजपाई के साथ उन्होंने कोई दूर विभार नहीं किया फिर भी उनके मामले में उनकी इतनी दुरगती क्यों की जा रही है जबकि चारा घुटाले का असल सरगना जगरनाथ मिश्रुप बेल पर ही जेल से बाहार है वो भी बिमारी के बहाने इसी बात को विस्तार में समझाते हुए इंजीनियर विपिन सिंग यादव लिखते हैं लालू यादव 71 साल के हैं उन्हें हाई ब्लड प्रेशर, शुगर, किड़नी और दिल की विमारी है तबियत लगातार बिगड रही है इलाज के लिए दिल ली आई थे तो कोट और प्रशासन ने हवाई जहास से आने की भी इजाज़त नहीं दी चारा घोटाले के आरोपी है कोई बलातकार या हत्या का मुकदमा नहीं है जमानत पर छूटने के बाद कोई घोटाला भी नहीं कर सकते क्योंकि किसी भी समवधानिक पत पर वो नहीं है हर्याना सरकार बलातकार के सजायाफता मुझरिम बाबा राम रहीम को पैरोल पर छोड़ने की सोच रही है और लालो यादव की जमानत का बिहार सरकार लगातार विरोध कर रही है मतलब साफ है कि पक्ष में रहोगे तो बलातकार जैसे जगन्य अप्राप की सजा पाकर भी बाहर आ जाओगे और विरोध करोगे तो कितने भी विमार हो जेल में ही रहोगे क्या यही है नया भारत सच में हम सब को यही पूछना होगा क्या यही है नया भारत जहां बीजेपी का समर्थन करने वाल अव्यक्ती कितना भी खतरनाक होगा, उसकी सिफारिश की जाएगी, उसका समर्थन किया जाएगा और मौका मिले तो उसे संसध में भेजा जाएगा, मंत्री भी बनाया जाएगा, लेकिन बीजेपी का राजनैतिक विरोधी नेता, और गलत को सही बताया जाएगा